जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज का जो टॉपिक है, निबंध को कैसे लिखें हाई स्कूल के एग्जामिनेशन में या फिर इंटर का कोई एग्जामिनेशन है, हिंदी में निबंध आता है लिखने के लिए, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। वहाँ से आपको पाँच से छः नंबर मिल जाते हैं, ठीक है। और वीडियो में कई लोगों ने कमेंट भी किया था कि सर निबंध को कैसे लिखें, ठीक है। तो निबंध लिखना यार बहुत ही आसान होता है, ठीक है। बस तो थोड़ा सा माइंड गेम खेलना है यहाँ पे, और थोड़ा सा माइंड का यूज करोगे यार तो लिख डालोगे। कोई भी निबंध याद नहीं करना, सबसे बड़ी बात यह है कि कोई भी निबंध याद नहीं करना, पहली चीज़। और दूसरी बात, निबंध का मतलब क्या होता है, इस चीज़ को पहले समझो, फिर निबंध को लिखना सीखना। देखो निबंध का मतलब क्या होता है, जैसे मान लो मैं, मैं एक टीचर हूँ, ठीक है, मेरे बारे में आप क्या जानते हो, मैं पढ़ाता हूँ, अच्छा पढ़ाता हूँ, ख़राब पढ़ाता हूँ, जो भी मेरा नाम, तो ये मेरा निबंध हो गया। जैसे आप स्कूल, अपने स्कूल में जहाँ पढ़ते हो, ठीक है, उस स्कूल के बारे में क्या लिख सकते हो तुम? लिख सकते हो कि ये स्कूल अच्छा है, यहाँ पर पानी की सुविधा है, खेलने का जगह अच्छा खासा है, यहाँ पे टीचर अच्छे हैं, पढ़ाई अच्छी होती है, तो ये सब उसके बारे में लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो। यही है आपके स्कूल का निबंध। यानी कि निबंध का मतलब ये है कि आपको जो टॉपिक दिया गया है उसके बारे में आप कितना जानते हो उसको लिख डालो, वो हो गया उसका निबंध। लेकिन मैटर ये है कि निबंध के लिखने की शैली भी पता आपको होना चाहिए, ऐसा नहीं कि कुछ लिख दो। बात समझ में आ गया कि नहीं? यानी कि उसका एक तरीका होता है कि निबंध को लिखना कैसे है, ये तरीका आपको पता होना चाहिए। बट निबंध में क्या लिखना है वो आपको तो पता होगा। जैसे ताजमहल आ गया कि ताजमहल के बारे में निबंध लिखो यार, तब तो ताजमहल के बारे में आपको पता होना चाहिए ना कि ताजमहल है क्या चीज़, किसने बनवाया, कहाँ पे है, कितने लोग लगे थे, कितना दिन लगा था बनाने में, ये आपको पता होना चाहिए बाबू, ठीक है। तो निबंध ऐसे हवा में नहीं लिखा जाएगा, जो टॉपिक होगा उसके बारे में आपको पता, पता होना चाहिए। मैं बताऊंगा कि कौन-कौन से टॉपिक लगभग आने की संभावना है, इसके बारे में भी बात करूंगा। लेकिन पहले हम लोग सीखेंगे निबंध को लिखा कैसे जाता है, इस चीज़ को समझते हैं। तो देखो किसी भी चीज़ के, मान लो कोई आप किसी भी चीज़ के बारे में अगर कुछ बताना है आपको, है ना, जैसे मान लो कोई कहानी है या फिर कुछ भी है, अगर उसके बारे में आप कुछ बताना जा रहे हो तो स्टार्टिंग होता है कि उसका परिचय कराओ कि यार ये है कौन। जैसे आपके यहाँ कोई मेहमान आ गया, ठीक है, तो सबसे पहले आप क्या कराते हो, लोगों से परिचय कराते हो कि ये हमारे नाना है, काका है, काकी है, जो भी है। उसके बाद उनके बता, बारे में बताना शुरू करते हो कि ये ये काम करते हैं, ऐसा वैसा। पहले आप नाम ही बताते हो, यानी कि परिचय कराते हो। बात समझ। इसी प्रकार जब कोई भी आप निबंध लिखने जाओ यार ना, सबसे पहला काम आपका होना चाहिए परिचय।
कि इसका परिचय क्या होगा। इसी को प्रस्तावना भी बोलते हैं, इसी को भूमिका भी बोलते हैं। बात क्लियर हो गई? तो निबंध को आप लिखने से पहले, सबसे पहले हाई स्कूल की अगर बात करो तो हाई स्कूल में पाँच टॉपिक देंगे निबंध के, उन पाँचों में से किसी एक को करना रहेगा। और ये निबंध वाला जो क्वेश्चन है सबसे लास्ट में पूछेगा, अकॉर्डिंग टू मॉडल पेपर। मैं मॉडल पेपर के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, ठीक है। अब देखो क्या है, पाँच निबंध उसमें से देगा और उसमें से किसी एक को करना है आपको। बात क्लियर है? किसको करना है? किसी एक को करना है। करना कैसे होता है इस चीज़ को समझो। करने के लिए क्या करना है, सबसे पहले आपको लिखना होता है, जैसे मान लो कि आ, कोई एक निबंध है प्रदूषण के बारे में, ठीक है, कह रहा है कि प्रदूषण के बारे में निबंध लिखो, तो लिखोगे कैसे? तो आपका फर्स्ट हेडिंग होना चाहिए, मान लो कि क्वेश्चन नंबर थर्टीन तीस पे दिया है कि निबंध लिखो और प्रदूषण प्रदूषण जो था वो तीसरे स्थान पे था, क्वेश्चन के तीसरे स्थान पे था। तो आप क्या लिखोगे? प्रश्नोत्तर पहले लिखोगे, प्रश्नोत्तर नंबर तीस का तीसरा, ठीक। अब यहाँ बीचों बीच से फिर लिखोगे आ, पर, आ, प्रदूषण, प्रदूषण पर निबंध। आप ऐसे कर लेना। अब यहाँ पर लिखना सबसे पहला जो हेडिंग आपका पड़ेगा उस हेडिंग का नाम आप लिखोगे। एक चीज और समझो, निबंध के तीन पार्ट होते हैं। अगर कोई आप निबंध लिख रहे हो तो उसके तीन पार्ट होंगे। एक तो होता है प्रस्तावना, ये आपका पहला पार्ट होगा जिसको इंग्लिश में इंट्रोडक्शन बोलते हैं, ठीक, प्रस्तावना। फिर आप लिखोगे निबंध के अंग, बॉडी ऑफ निबंध, निबंध का अंग। अभी मैं समझाऊँगा ये निबंध का अंग क्या है। फिर लास्ट में लिखा जाता है निष्कर्ष, ठीक है। अब बात को समझो, निबंध के लिखने के तीन भाग। एक पहला प्रस्तावना तो आपको लिखना ही पड़ेगा। दूसरा बात निबंध का अंग, मैं समझाऊँगा अभी निबंध का अंग क्या है। लास्ट में आपको लिखना होता है निष्कर्ष। देखो निबंध का अंग क्या है, जैसे मान लो कि मैं प्रदूषण के बारे में अगर बात कर रहा हूं तो प्रदूषण पे पहले सबसे पहले आप क्या लिखोगे, प्रस्तावना। प्रस्तावना का मतलब ये हो गया कि आप प्रदूषण के बारे में ये बताओ कि प्रदूषण क्या चीज़ है, ठीक है। तो प्रदूषण एक प्रकार का जो है, आप बता सकते हो कि प्रदूषण एक प्रकार का जो है वो क्या कहते हैं, कचरा टाइप में जो भी चीज़ें हैं, ऐसा चीज़ें हैं, ठीक है, प्रदूषण।
और ये प्रदूषण फैला कैसे? तो प्रदूषण जो है जो है गाड़ी मोटर के धुओं से प्रदूषण फैल रहा है, धूल उड़ रहा है, तमाम प्रकार का जो वनों का कटाई हो रहा है तो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ रही है, तो वहाँ उस तरह की प्रदूषण हो गई। कोई जानवर मर गया है तो वहाँ से बदबू निकल रहा है, उस प्रकार की प्रदूषण हो गई। तो ये हो गया आपके प्रस्तावना में कि प्रदूषण है क्या चीज़। जब कोई इंसान मर जाता है या फिर कोई जानवर मर जाता है, पेड़ पौधे सड़ते गलते, तो वहाँ से जो बदबू निकलती है आपका प्रदूषण हो गया। प्रदूषण के कई प्रकार होते हैं, धूल कण वाले प्रदूषण, बदबू वाले प्रदूषण, धुआं का अलग प्रदूषण, तमाम प्रकार के प्रदूषण के बारे में आप बता सकते हो। पहला स्टार्टिंग क्या करोगे, प्रस्तावना की प्रदूषण है क्या चीज़, तो आप बताओगे कि गाड़ियों के द्वारा, मोटरों के द्वारा जो धुआं निकलता है, जो हमारे लिए हानिकारक होता है, वो है प्रदूषण। ये हो गया आपका प्रस्तावना। बात क्लियर हो गई एक डिफिनीशन टाइप में कि ये है क्या चीज़। जैसे एक टॉपिक दूसरा आ गया, मान लो कि प्रदूषण के जगह पे दे दिया बेरोजगारी, ठीक है, बेरोजगारी पर निबंध लिखो। तो बेरोजगारी है क्या चीज़? जब इंसान के पास कोई रोजगार नहीं होता, कोई काम धाम नहीं होता, बेचारा जो है काम के लिए तरसता है, ठीक है, तो उसे बेरोजगारी कहते हैं। फिर कहते हैं उस इंसान के पास बेरो वह इंसान बेरोजगार है, माने उसके पास कोई रोजगार नहीं है। अब बेरोजगार, जो बेरोजगारी फैली है, किस कारण फैली है, ये आप डालोगे निबंध के अंग में। बेरोजगारी फैलने का कारण। अब उसमें कारण लिखोगे, बढ़ती जनसंख्या के बारे में लिखोगे कि बेरोजगारी बढ़ती जनसंख्या के कारण बढ़ रही है, क्योंकि काम करने की जगह दस है और जनसंख्या बीस है, जिस कारण बेरोजगारी फैल रही है। ये हो गई बढ़ती जनसंख्या, ठीक है। दूसरा लिख सकते हो आप उसमें हेडिंग कारण में लिख सकते हो कि आ, जो है क्या कहते हैं, उद्योगों की कमी, उद्योग धंधों की कमी, फैक्ट्रियों की कमी, ठीक है। तो क्या करना है उसके बारे में लिखना है कि सरकार के द्वारा जो है ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट्री नहीं बनाई जा रही है, जिस कारण लोग बेरोजगार हैं, ये चीज़ें हो जाएंगी। फिर तीसरी पॉइंट उसमें डाल सकते हो, इसी प्रकार से कुछ और ऐड करके तीसरे पॉइंट पे भी लिख सकते हो कि बेरोजगारी का कारण क्या है, सरकार के द्वारा वैकेंसीज नहीं निकाली जा रही है, ये बेरोजगारी का कारण है। समझ में आ रहा है कि नहीं? और दूसरा है मशीनीकरण, मशीनीकरण भी बेरोजगारी है। आप कहोगे मशीनीकरण क्या है? अरे जो काम हाथ से इंसान दस दिन में करता था, आज मशीन में एक घंटे में हो जा रहा है, तो मशीनीकरण के कारण भी बेरोजगारी है। बात समझ में आ गई? तो बेरोजगारी का कारण। फिर कहोगे बेरोजगारी हटाने का उपाय, ये भी आपका हेडिंग बनेगा और फिर निबंध के अंग में जाएगा वो। आप हेडिंग डालोगे दूसरा कि बेरोजगारी को कैसे दूर करें, तो बेरोजगारी को दूर करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वैकेंसी निकाला जाए, फैक्ट्री कारखाने बनवाए जाए सरकार के द्वारा, और मशीनीकरण को थोड़ा सा लगाम दिया जाए, तो बेरोजगारी साफ हो जाएगी। ये हो गया आपका बेरोजगारी। फिर लिखोगे निष्कर्ष।
निष्कर्ष का मतलब पूरा कहानी बताने के बाद तुम क्या लिखे, तुम बेरोजगारी एक प्रकार की समस्या है, इसका निवारण इस प्रकार से हो सकता है, बस ये हो गया आपका निष्कर्ष। बताओ निबंध लिखने का तरीका समझ में आ रहा है कि नहीं? ठीक है, तो मैं यहाँ प्रस्तावना सबसे पहले आप लिखोगे, ठीक है, प्रस्तावना में जैसे मान लो बेरोजगारी मैंने लिया तो बेरोजगारी या प्रदूषण लिया तो प्रदूषण में प्रस्तावना, चलो बेरोजगारी ही देख लो, बेरोजगारी, ये बेरोजगारी बने, तो प्रस्तावना में कि बेरोजगारी होता क्या चीज़ है इसके बारे में यहाँ लिख डालो कि बेरोजगारी एक प्रकार की समस्या है। क्या लिखोगे? बेरोजगारी एक प्रकार की समस्या है और भारत में बढ़ती जनसंख्या को देखते हुए बेरोजगारी की संख्या बढ़ रही है। ये हो गया बेरोजगारी। फिर लिखोगे बेरोजगारी बढ़ने का कारण, क्या चीज? बेरोजगारी बढ़ने का कारण। ऐसे आप हेडिंग डालोगे और ऐसे कर दोगे। अब इसका पहला पॉइंट, बढ़ती जनसंख्या, बढ़ती जनसंख्या। अब इसमें लिखोगे, बढ़ती जनसंख्या में लिखोगे कि हमारे भारत में जो है जनसंख्या बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, लेकिन जो है कारखाने, फैक्ट्रीज, इन सभी की कमी है। कारखाने फैक्ट्री ना इसमें इंक्लूड करना, सीधे सीधे लिखना, बढ़ते बढ़ती जनसंख्या में बेरोजगारी का सबसे बड़ा असर बढ़ती जनसंख्या है। जनसंख्या दिन प्रतिदिन बढ़ रही है, इसलिए बेरोजगारी बढ़ रही है। ये हो गया आपका बढ़ती जनसंख्या में। दूसरा पॉइंट इसी में लिखोगे, इसी में दूसरा पॉइंट लिखोगे कल कारखाने की कमी, कल कारखानों की कमी, ठीक, कल कारखानों की कमी, यानी कि हमारे भारत में कल कारखानों की कमी है जिससे आदमी बेरोजगार है। अगर कारखाना होता, फैक्ट्री होती तो आदमी जाकर उसमें काम करता, तो ये भी बेरोजगारी का कहीं ना कहीं कारण है। तीसरा पॉइंट लिख सकते हो, लिख सकते हो, आ, लिख सकते हो, लिख सकते हो कि आ, सरकारी, एक तरह से लिख सकते हो, सरकारी कर्मचारियों के मांग में कमी, ठीक है, सरकारी कर्मचारियों की सरकारी कर्मचारियों के मांग में कमी, मतलब कि जो सरकार के द्वारा वैकेंसी निकलती है वो सीटें बहुत लिमिटेड निकालते हैं, बहुत कम सीटें निकालते हैं, जो कि आधे ज़्यादा से ज़्यादा सीट निकालना चाहिए, तो उसकी मांग की कमी, इसके बारे में भी बेरोजगारी हो सकती है। समझ में आ गया कि नहीं? गरीबी भी एक प्रकार की बेरोजगारी है, ये भी लिख सकते हो। गरीबी कैसे बेरोजगारी है? यार मेरे पास अगर पैसा होता, गरीब मैं नहीं होता तो दुकान खोल लेता, बेरोजगारी दूर हो जाती। तो गरीबी भी कहीं ना कहीं बेरोजगारी है। अब फिर लिखोगे यहाँ पर उपाय, गरीबी को दूर करने का उपाय, यहाँ पे सॉरी बेरोजगारी को, ठीक है। इसके बाद हेडिंग डालोगे बेरोजगारी को दूर करने का उपाय, फिर उसमें पॉइंट इसी प्रकार से डाल के लिख डालोगे। फिर लास्ट में लिखना है निष्कर्ष, ये बेरोजगारी का कारण, फिर उपाय, फिर लास्ट में लिखोगे निष्कर्ष। निष्कर्ष का मतलब ये हो गया कि बेरो मतलब कि ये टोटल कहानी जो बताए हो तुम, इसका क्या मतलब निकला। इसका मतलब ये निकला कि बेरोजगारी एक समस्या है, इससे निपटना बहुत ज़रूरी है, ये हमारे देश के लिए बहुत ही हानिकारक चीज़ें हैं। बात समझ आएगी? तो ये हो गया आपका निबंध। I hope आपको निबंध समझ में आ गया होगा कि निबंध कैसे लिखना है। बात को समझो, किसी भी टॉपिक पे अगर निबंध आता है तो आपको सबसे पहले डिसाइड ये करना है उन पांच टॉपिकों में कि किस टॉपिक में ज़्यादा आप लिख सकते हो। ये नहीं कोई भी ऊपर से पकड़ लो यार चलो लिखो, नो, पांच टॉपिक उसमें से रहेगा, किसी एक टॉपिक पे लिखना होता है तो आप देखोगे कि उसमें से किस टॉपिक पे आप ज़्यादा लिख सकते हो। समझ में आ गया कि नहीं? तो इस चीज़ को आप वहाँ पे खोजोगे और जिसमें ज़्यादा लिख पाओगे उसी के बारे में लिखना। देखो मैं एक हिंट के रूप में बता दूं तो जो निबंध पूछेगा पूछ सकता है बेरोजगारी पे, ठीक है, दूसरा प्रदूषण पे पूछ सकता है, विज्ञान के चमत्कार के पूछ सकता है कि विज्ञान का चमत्कार क्या है हमारे लाइफ में, इसके बारे में पूछ सकता है। बाकी और भी छोटी-छोटी जो समस्याएं हैं, संकट हैं, उन सभी के बारे में पूछता है। मतलब कि आपका ये नहीं पूछेगा कि गाय पर निबंध लिखो, जो है फलानी चीज़ पर निबंध लिखो, ताजमहल पर निबंध लिखो, ऐसा नहीं लिख, ऐसा नहीं देता है। मतलब कि एक टेक्निकल माइंड के हिसाब से देता है कि आप अगर कुछ भी ना पढ़े हो फिर सोच करके भी लिख सकते हो, ठीक है। तो I hope आपको निबंध लिखने का तरीका पता चल गया। अगर इसके अलावा भी कोई प्रॉब्लम है तो वीडियो के कमेंट में ज़रूर बताना। और दोस्तों मेहनत करो, जम के मेहनत करो, क्योंकि आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं बचा हुआ है, तो आप ज़्यादा फालतू काम नहीं करोगे। और एक चीज़ याद रखना, नया पढ़ने की कोशिश कम करना, बाकी जो पढ़े हुए हो उसको रिवीजन करने की कोशिश करना। जितना ज़्यादा रिवीजन करोगे यार उतना अच्छा लिख करके आओगे। और एक बात अपने दिमाग में बैठा लेना, कोई भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आना यार। तीस क्वेश्चन पूछेगा, तीस का तीस लिख करके आना, कुछ ना कुछ जरूर लिख देना। क्योंकि आपको मैं एक बात बताऊं कि अगर मान लो कि कोई क्वेश्चन आप छोड़ दिए तो यार वैसे भी नंबर नहीं मिलने वाला है। क्वेश्चन छोड़ के आओगे तो नंबर मिला, हवा में तो दिया नहीं जाएगा। तो इससे बेटर कि यार लिख के आप आओ, लिख करके कुछ ना कुछ अगर आओगे तो एग्जामिनर जब कॉपी आपका चेक करेगा ना तो देखेगा कुछ ना कुछ लिखा है बंदा, तो यार अगर पाँच नंबर का क्वेश्चन होगा तो आपको दो नंबर जरूर देगा। लेकिन उसका मन, अगर एग्जामिनर का मन कर रहा है यार नंबर देने के लिए और आप कुछ भी नहीं लिखे हो, यहाँ तक कि हेडिंग तक नहीं डाले हो, तो बताओ सादे पेज पर वो नंबर देगा? कतई नहीं देगा। तो यार तीस क्वेश्चन है, तीसों को करके आना, एक भी क्वेश्चन मत छोड़ना। अगर नहीं आ रहा तो भी लिख के आना कुछ ना कुछ।
बात समझ में आ गई? मैं इसके बाद एक वीडियो बनाऊंगा कि आपको कॉपी में लिखना कैसे है, ठीक है। तो आप उस वीडियो का इंतज़ार करो, मैं जल्दी से जल्दी कोशिश करूंगा इस, उस वीडियो को लाने के लिए कि आप एग्जाम में जाओगे तो कैसे आपको लिखना है, इसके बारे में वीडियो लाऊंगा। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।